हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12th तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हिंदी माध्यम में हम जिन बोर्ड्स को कवर करते हैं वो बोर्ड्स हैं delhi board, bihar board, UP board, MP board और rajasthan board. इन सभी बोर्ड्स में आप हमारी कक्षाएं अवेल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, हम लोग कक्षा बारहवीं की बुक जिसका नाम है भारत लोग और अर्थव्यवस्था, इस बुक का चैप्टर नंबर 9 आज स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये हमारी इस बुक का लास्ट चैप्टर होगा और पिछले 8 चैप्टर्स को हम लोग बहुत अच्छे से कंप्लीट कर चुके हैं। हम लोगों की दो बुक होती हैं, आप लोगों को पता है क्लास 12th में। पहली बुक जिसका नाम है मानव भूगोल के मूल सिद्धांत और दो, दूसरी बुक जिसका नाम है यहां पर भारत लोग और अर्थव्यवस्था। तो मानव भूगोल के मूल सिद्धांत बुक कंप्लीट हम लोग कर चुके हैं और भारत लोग और अर्थव्यवस्था ये बुक भी कंप्लीट होने जा रही है। लास्ट चैप्टर हम लोग इस बुक का कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले इसका, इस चैप्टर का हम लोग ओवरव्यू देख लेते हैं। चैप्टर का नाम है भौगोलिक परिप्रेक्ष्य में चयनित कुछ मुद्दे एवं समस्याएं। तो इस चैप्टर में कौन-कौन सी बातें आप लोगों को पढ़नी होती हैं, एक बार मैं आप लोगों को वो चीज बताऊंगा और साथ ही साथ मेरे द्वारा आप लोगों को स्ट्रेटेजी बताई जाएगी कि किस प्रकार हम लोग इस चैप्टर का बेहतर रिवीजन करेंगे। तो पाठ परिचय की ये वीडियो होगी और शॉर्ट में पर्यावरण प्रदूषण के बारे में भी कुछ बातें हम लोग डिस्कस करेंगे। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चैप्टर का नाम भौगोलिक परिप्रेक्ष्य में चयनित कुछ मुद्दे एवं समस्याएं। कुल मिलाकर यहां पर कुछ पर्यावरणीय मुद्दों की बात हम लोग करेंगे, जो समस्याएं हैं जो हम डे टू डे लाइफ में फेस करते हैं, खासकर सबसे बड़ी समस्या पर्यावरण प्रदूषण। तो हम कुल मिलाकर विभिन्न तरीके के प्रदूषणों को जानेंगे। सबसे पहले हम लोगों की चर्चा होगी पर्यावरण प्रदूषण के ऊपर, फिर हम लोग देखेंगे जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण। तो ये तीन मुख्य रूप से हम लोगों को प्रदूषण देखना है, लेकिन सिर्फ यही प्रदूषण नहीं होते। आप लोगों को पता है कि मृदा प्रदूषण भी होता है, लेकिन मुख्य रूप से अगर हम लोग देखें तो इन तीन प्रदूषणों के ऊपर हम लोगों को चर्चा करनी है। एक चीज और आप लोगों को ध्यान में रखनी है कि प्रदूषण सिर्फ मानव जनित कारकों की वजह से नहीं होते, पर्यावरण खुद भी कुछ प्रदूषण करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए ज्वालामुखी विस्फोट हो रहा है तो कुछ राख और धुएं के कण उड़ेंगे और वो वायु प्रदूषण को जन्म देंगे। लेकिन ये पर्यावरणीय प्रदूषण जो पर्यावरण खुद करता है वो पर्यावरणीय प्रदूषण इतने घातक नहीं होते, इतने ज्यादा दुखदाई नहीं होते, लेकिन मानवीय प्रदूषण आज के समय में बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। इसलिए हम लोगों का मुख्य रूप से फोकस मानवीय क्रियाकलापों पर होगा कि मानव इन प्रदूषणों में कैसे वृद्धि कर रहा है। ठीक है, तो जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण पर हम लोगों की चर्चा होगी। फिर हम लोग देखेंगे नगरीय अपशिष्ट निपटान। कुल मिलाकर आप लोगों को पता है कि आजादी के बाद से लेकर आज तक नगरीकरण में बहुत तीव्र वृद्धि हो रही है। धीरे धीरे नगर जो हैं वो बड़े होते जा रहे हैं, नगरों की संख्या बढ़ रही है, लोग वहां पर ज्यादा बस रहे हैं, शहरीकरण बढ़ रहा है। और ऑब्वियस सी बात है, अगर नगरों में ज्यादा लोग रहेंगे तो ज्यादा चीजें कंज्यूम करेंगे, उपभोग करेंगे, ज्यादा उपभोग होगा तो ज्यादा प्रदूषण भी होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर ज्यादा गाड़ियां बिकेंगी तो ज़्यादा गाड़ियों से प्रदूषण होगा। ज़्यादा लोग अगर पैकेट बंद जो है भोजन या अन्य सामान खरीदेंगे तो उससे प्लास्टिक प्रदूषण होगा। तो विभिन्न सामग्रियां जो हैं नगरों में निकलती हैं जो प्रदूषण फैलाती हैं, और उन प्रदूषण या उन प्रदूषकों का निपटान कैसे हम लोग करेंगे यहाँ पर इस चैप्टर में देखने वाले हैं। फिर हम लोग देखने वाले हैं अन्य एक समस्या, वो है ग्रामीण शहरी प्रवास। आप सभी को पता है कि आज के समय में लोग गांव से शहरों की तरफ पलायन कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, तो रोजगार की तलाश में शहरों की तरफ पलायन हो रहा है। अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देने के लिए शहरों की तरफ पलायन हो रहा है। नगरों की चकाचौंध लोगों को आकर्षित कर रही है, इसलिए भी पलायन हो रहा है। तो विभिन्न तरीके से लोग गांव को छोड़कर शहरों में जा रहे हैं, तो ग्रामीण शहरी प्रवास पर हम लोग चर्चा करेंगे। फिर हम लोग देखने वाले हैं गंदी बस्तियों की समस्याएं। ठीक है, हर बड़े-बड़े महानगर में कुछ गंदी बस्तियां होती हैं जहां पर प्रदूषण का स्तर बहुत ज्यादा होता है, जिसे हम आम बोलचाल की भाषा में स्लम एरिया बोलते हैं। बोलते हैं ना कि भाई ये इस जगह का स्लम एरिया है, बहुत ही जो है अमानवीय परिस्थितियों में वहां पर लोग रहते हैं, उनके स्वास्थ्य को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर, आधारभूत संरचना वहां पर क्रिएट नहीं हो पाती, संरचना वहां पर नहीं बन पाती और लोग निम्न मानवीय स्थितियों में रहने को मजबूर होते हैं। तो गंदी बस्तियों की मतलब स्लम एरिया में कौन-कौन सी समस्याएं होती हैं, खासकर स्वच्छता से संबंधित समस्याओं के ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। और फिर हम लोग देखने वाले हैं भू निम्नीकरण, लैंड डिग्रेडेशन, कि किस प्रकार आज के समय में लैंड डिग्रेड हो रहा है, भूमि निम्नीकृत होती जा रही है। कहने का मतलब यह है कि अगर अपशिष्ट निकल रहा है तो खुली भूमि पर या तो छोड़ दिया गया या कहीं पर डंप कर दिया गया।
तो इससे भी विभिन्न समस्याएं जन्म लेती हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कोई प्रदूषणकारी तत्व जो है या कोई मशीन जो है इसमें बहुत ज़्यादा मरकरी पारा वगैरह जो भरा हुआ है, लेड वगैरह भरा हुआ है, और उसको अगर आप डंप कर देते हैं, ज़मीन में खुला छोड़ देते हैं, रिस्क कर मान लीजिए वो ज़मीन के नीचे पहुंच जाता है, पानी में मिल जाता है, तो कितनी घातक समस्या है। और आज के समय में आप देखेंगे फ्लोराइड बढ़ने से फ्लोरोसिस की समस्या हो जाती है। बहुत सारी समस्याएं जो हैं कैडमियम की वजह से इटाई इटाई रोग हो जाता है। तो ये कुछ धातुजन्य रोग हैं जो सीधे तौर पर भूनिम्नीकरण के लिए उत्तरदायी हैं। तो ये रहा हम लोगों का पूरा रोड मैप, ठीक है, कि इस चैप्टर में हम लोगों की जो चर्चा है इन टॉपिक्स के अंतर्गत होने वाली है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को टॉपिक के बारे में कुछ बेसिक जानकारी पता चल गई होगी। लेकिन क्या सिर्फ हम चैप्टर में जो बातें होती हैं उन्हीं को डिस्कस करते हैं? नहीं भाई, हम लोग यानी मैग्नेट ब्रेन्स की एक स्ट्रेटेजी होती है, एक रणनीति होती है जिसके तहत वो आपकी तैयारी बेहतर तरीके से सुनिश्चित करता है। इसी क्रम में सबसे पहले हम लोग देखते हैं चैप्टर के कंप्लीट होने के बाद एनसीईआरटी सॉल्यूशंस। कहने का मतलब यह है आपकी एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में जो भी क्वेश्चंस दिए गए हैं, चाहे वो ऑब्जेक्टिव प्रश्न हो, चाहे वो अति लघुत्तरीय प्रश्न हो, लघुत्तरीय प्रश्न हो और दीर्घोत्तरीय प्रश्न हो, उन सभी प्रश्नों के मॉडल आंसर्स हम लोग इस चैप्टर में देखेंगे। ठीक है, इसके बाद इस मतलब एनसीईआरटी सॉल्यूशंस की वीडियो में देखेंगे। इसके बाद हम लोग देखते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। दरअसल एनसीईआरटी जो टेक्स्ट बुक आपकी होती है ना, उस टेक्स्ट बुक में वैकल्पिक प्रश्नों की संख्या बड़ी सीमित होती है। मैक्सिमम आप लोगों ने नोटिस किया होगा वैकल्पिक प्रश्न, ऑब्जेक्टिव प्रश्न मुश्किल से तीन, चार, मैक्सिमम पांच होते हैं। लेकिन क्या सिर्फ पांच ऑब्जेक्टिव प्रश्न सॉल्व कर लेने भर से आपकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी बेहतर हो सकती है क्या? नहीं ना। इसलिए हम आपकी तैयारी बेहतर हो सके इसलिए बहुत सारे प्रश्नों की प्रैक्टिस आप लोगों को कराते हैं। मिनिमम पंद्रह और मैक्सिमम पच्चीस क्वेश्चंस, तीस क्वेश्चंस जो है हम लोग इस वीडियो में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की वीडियो में जो है प्रैक्टिस करते हैं, ताकि बार-बार आप लोगों का रिवीजन हो सके। इसके बाद हम लोग देखते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दरअसल आप लोगों को पता है कक्षा बारहवीं का सिलेबस बहुत बड़ा है। आप लोगों की एग्जाम टाइम में ये शिकायत होती है कि सर चैप्टर बहुत बड़े-बड़े हैं, अगर आप कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न हमें बता देंगे तो हमारे लिए बहुत मदद हो जाएगी। तो बस आपकी इसी सुविधा का ध्यान मैग्नेट ब्रेन्स रखता है और हर चैप्टर से संबंधित जो हमें लगता है बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है उन प्रश्नों का या उन प्रश्नों का संग्रह आप लोगों के लिए हम लोग लेकर आते हैं हर चैप्टर से संबंधित, और इस चैप्टर से भी संबंधित हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं इस वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करेंगे।
और लास्ट में हम लोग देखते हैं कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। दरअसल ये जो चैप्टर है मैंने बताया इतने टॉपिक्स के अंतर्गत हम लोगों को चर्चा करनी होती है, लेकिन इतने टॉपिक्स के लिए हर एक टॉपिक से संबंधित एक वीडियो होती है। एग्जाम टाइम में आप लोगों को विभिन्न वीडियोस में शिफ्ट ना होना पड़े, इसलिए आपकी सुविधा को ध्यान में रखते हुए हम हमेशा से पूरा चैप्टर कंपाइल करते हुए बहुत अच्छे से रिवाइज करते हुए वन शॉट रिवीजन वीडियो आप लोगों के लेकर आते हैं। तो डेढ़ से दो घंटे की यह वीडियो होती है, लेकिन पूरा चैप्टर आप लोगों के लिए एक ही बार में रिवाइज कर दिया जाता है। तो ये रहा आपका सिलेबस, ये रहे टॉपिक्स और ये रही हमारी रणनीति। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आई है, मजा आया ना वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो चलिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। सबसे पहले हम लोग कुछ बेसिक जानकारी पर्यावरण प्रदूषण के बारे में देख लेते हैं, फिर एक एक करके सारे टॉपिक्स देख लेंगे, है ना। पर्यावरण प्रदूषण ऐसी कोई बात नहीं है जो आप लोगों ने पहले जो है सुनी ना हो, लेकिन एक बार हम परिभाषा देख लेंगे तो सारी बातें हमको क्लियर हो जाएंगी। देखिए, पर्यावरण प्रदूषण मानवीय क्रियाकलापों के अपशिष्ट उत्पादों से मुक्त द्रव्य एवं ऊर्जा का ऊर्जा का परिणाम है। कहने का मतलब यह होता है कि ऐसी कोई भी मानवीय गतिविधि जो पर्यावरण के भौतिक और रासायनिक तत्वों में परिवर्तन लाती है, ठीक है, इतनी सिंपल परिभाषा आप लोगों को याद रखनी है, कोई जरूरी नहीं है कि आप ये परिभाषा याद रखें। मैंने क्या बोला, ऐसी कोई भी मानवीय गतिविधि जो पर्यावरण के भौतिक और रासायनिक तत्वों में परिवर्तन लाती है, पर्यावरण प्रदूषण कहलाता है। और ये आप लोगों को याद रखना है, ये अवांछनीय परिवर्तन है। अवांछनीय मतलब हम चाहते हैं क्या पर्यावरण प्रदूषण हो? नहीं, हम नहीं चाहते। हम जो चाहते हैं उसे बोलते हैं वांछनीय, और हम जो नहीं चाहते उसे बोलते हैं अवांछनीय। तो पर्यावरण प्रदूषण हम चाहते हैं क्या, वांछनीय है क्या? नहीं भाई, अवांछनीय है। तो कुल मिलाकर पर्यावरण प्रदूषण अपने आप में एक ऐसा अवांछनीय परिवर्तन है जो मानव जनित कारणों से पर्यावरण के भौतिक एवं रासायनिक गुणों में परिवर्तन लाता है। या फिर हम लोग जो एज इट इज परिभाषा दी हुई है वो लिख सकते हैं कि मानवीय क्रियाकलापों के अपशिष्ट उत्पादों से जो भी द्रव्य निकल रहे हैं, ऊर्जा निकल रही है, उन सबको पर्यावरण प्रदूषण यानी एनवायरमेंटल पॉल्यूशन कहा जाता है। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को प्रदूषण की परिभाषा समझ में आ गई होगी। प्रदूषण के अनेक प्रकार हैं। प्रदूषकों के परिवहित एवं विसरित होने के माध्यम के आधार पर प्रदूषण को निम्नलिखित प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है। तो प्रदूषण कई प्रकार के हो सकते हैं। कौन-कौन से प्रकार हम लोगों को देखना है? प्रदूषक के आधार पर हम लोग देखने वाले हैं। जल में अगर प्रदूषण हो रहा है तो जल प्रदूषण, वायु में अगर प्रदूषण हो रहा है तो वायु प्रदूषण, मृदा में अगर प्रदूषण हो रहा है, मृदा प्रदूषण या भू प्रदूषण, और अगर ध्वनि में प्रदूषण हो रहा है तो इसे हम ध्वनि प्रदूषण कहते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये स्लाइड बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। और एक बार मैं लास्ट में फिर बता देता हूं, हम लोगों का जो मुख्य रूप से फोकस है वो पर्यावरण स्वयं जो प्रदूषण करता है उस पर नहीं है। हम लोग मानव जनित कारकों को मुख्य रूप से यहाँ पर देखने वाले हैं, क्योंकि ये सब प्रदूषण है ना, ये पर्यावरण स्वयं भी जो है जनरेट करता है। कई बार पर्यावरण खुद भी प्रदूषण करता है, लेकिन वो प्रदूषण ज़्यादा दुखदाई, ज़्यादा घातक नहीं होते। इसलिए हम लोग मुख्य रूप से मानवीय प्रदूषणों पर चर्चा करेंगे। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है, और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। इसी तरीके से सीबीएसई बोर्ड के साथ delhi board, Bihar board, UP board, MP board और rajasthan board में मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी मैग्नेट ब्रेन्स चैनल द्वारा चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसका इंटरफेस आप मेरे पीछे यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में, सिंक्रोनाइज वे में आप लोगों को नजर आ जाएंगे। किसी भी तरीके की कोई दिक्कत आप लोगों को महसूस नहीं होगी। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है। आज की इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और डाउट की स्थिति में कमेंट बॉक्स में बिना हिचके कमेंट कर देना है। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहां पर हम जल प्रदूषण के ऊपर चर्चा करेंगे। Thank you, thank you so much.